Saath Nibhana Sathiya के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि गौरा जो है प्रेमलता से मिलने जेल में जाती है तो वो जो है एक चाय वाली का भेष बना करके जाती है और वहाँ पे जो है इंस्पेक्टर से कहती है कि मैं चाय बेचने आई हूँ। तो वो कहते हैं कि जो है मैंने तो तुमको पहले कहीं कभी नहीं देखा, लगता है तुम नहीं आई हो। उसके बाद में वो उनको चाय पिलाता है और प्रेमलता के पास आता है चाय लेकर के और कहती है कि चाय, तो फिर प्रेमलता कहती है कि मेरा दिमाग मत ख़राब करो, यहाँ से चली जाओ। तो फिर वो कहता है कि एक बार अगर मेरी चाय पी लोगी ना तो फिर शायद फिर से कोकिला मोदी बनने के लायक हो जाओ। फिर वो उनको पहचान जाती है और कहती है कि गौरा तुम यहाँ पे क्यों आई हो। तो फिर गौरा कहती है प्रेमलता से कि प्रेमलता मेरी बात को ध्यान से सुनो, अगर तूने अपनी ज़बान से मेरा नाम लिया इन सब के पीछे, अगर तुमने कहीं भी बताया कि मेरा हाथ है तो तुम्हारे ऊपर ऐसी केस लगवाएं कि तुम जो है ज़िंदगी भर यहीं पे रहोगी, और अगर तुमने हमारा नाम नहीं लिया तो मैं तुमको इतना माला माल कर दूंगी कि तुमको कभी पैसे के लिए तरसना नहीं पड़ेगा और मैं जल्दी से तुम्हें जो है जेल से भी छुड़वा लूँगी। इसलिए तुमको जो है अपनी ज़ुबान पे मेरा नाम कभी नहीं लेना है, चाहे कैसी भी हालात हो जाए। तो फिर जो है प्रेमलता कहती है कि वो तो बात ठीक है, लेकिन जो है हम तीनों ने जो है मिलकर ये सब किया था, तो मैं सज़ा अकेले क्यों भुगतूँ, हम तीनों ने तो ये सब मिलके किया था। तो गौरा कहती है कि वो सब ठीक है, पर मैंने जितना कहा है उतना ही करो, तुम किसी भी तरीके से जो है तुम्हें हमारा नाम नहीं लेना है कि इन सब के पीछे किसका हाथ है। उसके बाद में फिर जो है दरोगा कहता है कि चलो तुम जाओ, कितनी देर लगता है। फिर इतने में जो है अहम मोदी भी जेल में आ जाता है और वो कहता है दरोगा से कि मुझे जो है प्रेमलता से मिलना है। तो फिर वो इंस्पेक्टर कहता है कि ठीक है, तुम्हारे पास दस मिनट का टाइम है, दस मिनट के अंदर तुम बात कर सकते हो। तो फिर वो आता है, उसके बाद में फिर जो है गौरा बहन वहाँ से निकल जाती है। फिर वो प्रेमलता से कहता है कि प्रेमलता, फिर जो है प्रेमलता कहती है कि यहाँ पे तुम क्यों आए हो, ये देखने की जो है प्रेमलता की पिटाई हो रही है कि नहीं हो रही है। तो फिर जो है वो कहता है कि नहीं, मैं बस इतना तुमसे जानने आया हूँ कि तुमसे और हमारे परिवार से तो कोई लेना देना है नहीं, तुमने जो भी किया है इसके पीछे किसका हाथ है, क्योंकि हम मैं जानता हूँ कि कोई हमा, हमारा अपना ही है जो तुमसे ये सब करवा रहा है, क्योंकि तुम एक सब्जी वाली हो, तुमसे हमारे घर से कोई मतलब नहीं है।
तो
प्रेमलता कहती है कि मैं ये सब जो भी मुझे बताना है मैं कोर्ट में बताऊंगी, यहाँ पे कुछ नहीं बताऊंगी। तो फिर जो है अहम कहता है कि अगर नहीं बताऊंगी तो बताओगी तो मैं अपने वकील से तुम कह करके ऐसा केस लगवाऊंगा कि पूरी लाइफ तो जो है यहाँ पे ही सड़ोगी। उसके बाद में वो जाने लगता है। तो फिर वो प्रेमलता कहती है कि अगर तुम इतना ही जानना चाहते हो तो ये समझ लो कि तुम्हारा कोई अपना ही है, तुम खास मानते हो। तो अहम कहता कौन है उसका नाम बताओ। तो वो कहती है कि नाम जानना तुम्हारा काम है, और ये मत समझो कि मैं जेल में हूँ तो तुम्हारी माँ जी से खतरा टल गया है, खतरा अब और आने वाला है।